Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 15.1 से क्वेश्चन नंबर 4 करेंगे। The following graph shows the temperature forecast and the actual temperature for each day of a week. ये जो ग्राफ आपको दे रखा है ये दो तरह के टेम्परेचर दिखाता है। एक तो फोरकास्ट टेम्परेचर, फोरकास्ट टेम्परेचर वो होता है जो सिर्फ अनुमानित लगाया जाता है, जो अनुमानित टेम्परेचर होता है। एक्चुअल टेम्परेचर जो एक्चुअली में उस दिन टेम्परेचर होता है। तो एक हफ्ते के हर दिन का ये दोनों तरह के टेम्परेचर आपको दिखा रखे हैं। अब थोड़ा रीड करते हैं ज़रा ग्राफ को। मंडे से लेके संडे तक ये डेज यहाँ लिखे हुए हैं और साइड में यहाँ पे टेम्परेचर डिग्री सेल्सियस में दे रखा है। फॉरकास्ट टेम्परेचर के लिए ग्राफ के अंदर डॉटेड लाइन का यूज़ किया गया है। एक्चुअल टेम्परेचर को दिखाने के लिए ग्राफ के अंदर मोटी लाइन का, डार्क लाइन का यूज़ किया गया है। और यहाँ टेम्परेचर का जो स्केल दे रखा है ये दो बॉक्सेस को 5 डिग्री सेल्सियस के बराबर दे रखा है, यानी एक बॉक्स का मतलब हो जाएगा 5 का हाफ, यानी 2.5। अब जरा इसके क्वेश्चंस के जवाब देते हैं। On which days was the forecast temperature the same as the actual temperature? वो कौन-कौन से दिन हैं जहां पर फॉरकास्ट टेम्परेचर और एक्चुअल टेम्परेचर दोनों की वैल्यू सेम आ रही है। तो मैं मंडे को देखता हूं तो ये दोनों वैल्यूज अलग आ रही हैं। ट्यूसडे को देखता हूं तो दोनों के दोनों ये जो लाइन है ये एक ही डॉट पर यानी एक ही वैल्यू पर दिखाई दे रही है। तो ट्यूसडे को फॉरकास्ट वेदर भी सेम है, एक्चुअल वेदर भी सेम है। तो एक तो दिन हो गया है इसके अंदर ट्यूसडे। आगे देखूं वेडनेसडे को तो दोनों वैल्यूज अलग आ रही हैं। थर्सडे को दोनों वैल्यूज अलग आ रही हैं। फ्राइडे को दोनों टेम्परेचर सेम है, जितना एक्चुअली मैं अनुमान लगाया और जो एक्चुअल टेम्परेचर है दोनों सेम है। तो दूसरा दिन हो गया इसके अंदर फ्राइडे। फ्राइडे के बाद सैटरडे को देखता हूं तो एक्चुअल और फॉरकास्ट दोनों टेम्परेचर्स की वैल्यू अलग-अलग आ रही है। संडे को देखता हूं तो संडे को ये बिल्कुल सेम वैल्यू पर दोनों के दोनों मिल रहे हैं। संडे को भी दोनों टेम्परेचर सेम वैल्यू दिखा रहे हैं। तो एक संडे हो गया। तो इन तीन दिन एक्चुअल और फॉरकास्ट दोनों टेम्परेचर सेम आ रहे हैं। बी पार्ट देखते हैं। What was the maximum forecast temperature during the week? Maximum यानी सबसे ज्यादा, और फॉरकास्ट टेम्परेचर बताना है तो डॉटेड लाइन पे फोकस करेंगे। तो डॉटेड लाइन की मैं ये देखूंगा सबसे हाईएस्ट वैल्यू मुझे कहां पे दिख रही है। ये यहाँ 15 है, फिर 20 हो गया, 25, फिर नीचे हो गया, ये और भी नीचे हो गया, फिर ये ऊपर चला गया, फिर सबसे ऊपर चला गया। तो ये जो वैल्यू यहाँ पे है ना, ये हाईएस्ट वैल्यू है इस ग्राफ के अंदर फॉरकास्ट की, और ये वैल्यू है इसके सामने जब देखेंगे यहाँ पे टेम्परेचर वाली लाइन में ये 35 डिग्री सेल्सियस है। तो मैक्सिमम फॉरकास्ट टेम्परेचर 35 डिग्री सेल्सियस है। C part, what was the minimum actual temperature during the week? अब मिनिमम बताना है और एक्चुअल टेम्परेचर बताना है, तो मैं एक्चुअल टेम्परेचर पे फोकस करूंगा जो कि मेरी सीधी लाइन है ये।
तो एक्चुअल की वैल्यू सबसे कम देखूंगा मैं, सबसे कम यानी कि ग्राफ के नीचे की तरफ देखूंगा। यहाँ पर ये 15 से ऊपर आ रही है, अब और ऊपर चली गई, और ऊपर चली गई, अब नीचे आ गई है, यहाँ से ये बिल्कुल स्ट्रेट जा रही है, अब यहाँ से ये ऊपर चली गई है। तो सबसे कम जो वैल्यू इसकी दिख रही है ना मेरे को एक्चुअल टेम्परेचर की, वो ये दो वैल्यूज दिख रही हैं, क्योंकि यहाँ से नीचे तो टेम्परेचर जा ही नहीं रहा। और ये जो वैल्यूज हैं ये वैल्यू सेम है और ये है 15 डिग्री, 15 डिग्री सेल्सियस इसका आंसर है। डी पार्ट देखते हैं, on which day did the actual temperature differ the most. वो कौन सा दिन था जब एक्चुअल टेम्परेचर सबसे ज्यादा डिफरेंस था from the forecast temperature, forecast से सबसे ज्यादा डिफरेंस, यानी दोनों के बीच में डिफरेंस जो है वो सबसे ज्यादा कौन से दिन था। तो मंडे को देखता हूं मैं, मंडे को इनके बीच में जो डिफरेंस है ना वो एक बॉक्स का आ रहा है। वैल्यू पे भी ध्यान ना दे तो सिर्फ बॉक्स से ही पता चल जाएगा, इसके जो बीच में डिफरेंस है उससे ही पता चल जाएगा। यहाँ पे एक बॉक्स का डिफरेंस आ रहा है। ट्यूसडे को तो दोनों के दोनों टेम्परेचर सेम है। वेडनेसडे को दो बॉक्सेस का गैप आ रहा है, दो बॉक्स यानी कि 5 डिग्री सेल्सियस का गैप है इनके बीच में। थर्सडे को इनमें तीन बॉक्सेस का गैप आ रहा है। फ्राइडे को दोनों टेम्परेचर सेम है, सैटरडे को दो बॉक्सेस का गैप आ रहा है और संडे को फिर दोनों टेम्परेचर सेम है। तो इनमें जो सबसे ज़्यादा डिफरेंस मेरे को दिख रहा है ना वो यहाँ पे है, ये तीन बॉक्स का डिफरेंस है, यानी कि 7.5 डिग्री सेल्सियस का इनमें डिफरेंस है। लेकिन हमें वैल्यू नहीं बतानी, हमें तो सिर्फ दिन बताना है, तो वो दिन है थर्सडे। तो इसका आंसर हो गया थर्सडे। थर्सडे को सबसे ज़्यादा डिफरेंस है एक्चुअल टेम्परेचर और फोरकास्ट टेम्परेचर के बीच। क्वेश्चन खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।